क्या है शे जिन्पिंग की काली कार की पीछे की कहानी क्यों इस कार को कहा जाता है चलता फिरता बंकर कोई भी हमला शे जिन्पिंग के इस ब्लैक ब्यूटी के आगे फेल है ये कार दुनिया की सबसे ताकतवर कारों में शुमार है चीन पर एक छत्र राज करने वाले शे जिन्पिंग की ये कार जैसे ही भारत की सडकों पर दोड़ी सब की नजरे इस पर टिक गए ये कार देखने में जितनी खुबसूरत है उतनी ही ताकतवर भी बस यूँ समझ लीजिए चार पहियों पर दोड़ता ये बंकर है शी जिन्पिंग कहीं विजाते हैं इसी कार में सफर करते हैं चुकि चीन की सरकार हेलिकॉप्टर के इस्तमाल से बसती है इसलिए चिन्पिंग से महाबली पूरम का 55 किलोमीटर का सफर शी जिन्पिंग ने इसी कार में तैय किया शी जिन्पिंग की इस ब्लैक ब्यूटी का ना होंकी है जो अमेरिकी रास्ट पती की कार दबीस्ट से किसी मामले में कम नहीं है ये पूरी तरह चीन में बनी कार है जिन्पिंग जिस होंकी L5 कार पर सफर करते हैं उसे कंपनी ने खास उनके लिए बनाया है बाजार में होंकी की कीमत 5.5 करोड है लेकिन शिचिन्पिंग की एक खास कार अपनी ताकत और बेजोड सुरक्षा की वज़े से कही ज्यादा महंगी है इस कार में ऐसे ऐसे सिक्यॉरिटी फीचर है जो आपको किसी कार में नहीं मिलेंगे हैरानी की बात ये है कि कार की सिक्यॉरिटी फीचर को सीक्रेट रखा गया है इस कार की बारे में जितना पता चला उसके मताबिक इस कार की खिड़की दरवाजे हतियारों से लैस है या 8 सेकेंड में 100 किलोमीटर की रफ्तार पकड़ सकती है इसमें टर्बो चार्ज्ड इंजन वी एट इंजन लगा है जो की 402 हर्थ पावर के साथ आती है हॉंकी कार के खिड़की दरवाजे बेहत भारी है सिंगल गैस टैंक फुल होने पर 500 मील तक दौर सकती है हॉंकी ब्राइन की कारों को चीन की लिमोजीन भी कहा जाता है ये चीन की सरकार की आधिकारिक कार भी है पिछले कुछ सालों से ही इस हॉंकी को विदेशी दौरों में इस्तमाल किया जाने लगा है दुनिया में चीन की कारों को प्रमोट करने के लिए ऐसा किया है होंकी को रेड फ्लैट भी कहा जाता है 2014 में पहली बार न्यूजिलेंड के दौरे पर शी जिनपिंग ने इस कार का इस्तमाल किया 1970 में चीन के सबसे बड़े नेता माउने होंकी कार की सवारी की साल 2012 में होंकी ब्रैंड की कार चीन में शान की सवारी बनी माना जाता है कि शी जिन्पिंग के पास ऐसी तीन खास कार है चीन की फर्स्ट आटो वर्क ग्रूप कम्पनी में 1958 में ऐसे लगजरी कार बनाने की शुरुवात की थी